जय माता दी मित्रों, मेरा नाम Dr. Prakash Joshi और आज हम चर्चा कर रहे हैं मीन राशि के मंथली rashiphal की, यानी कि मई के महीने में पांच बड़ी धन से संबंधित घटनाएं मीन राशि के जीवन में घटित हो रही है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। उनके स्वास्थ्य के, उनके परिवार के, उनके दाम्पत्य जीवन के, उनके प्रेम के बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा होगी। सबसे पहले हम स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य के जो स्वामी हैं इस वक्त चतुर्वर्गी ग्रह के साथ में बैठे हुए हैं, विराजमान है। सूर्य, बुध, गुरु और राहु चारों के चारों एक साथ बैठे हैं। तो देखा जाए तो स्वास्थ्य उत्तम रहेगा मई के महीने में। मई के महीने में देखा जाए तो आपके, क्योंकि ये चारों ग्रह बैठे हैं तो हेल्थ तो आपके अच्छा रहेगा, लेकिन आपके जलने वाले बढ़ जाएंगे, आपके लोगों से मन मुटाव बढ़ बढ़ जाएंगे, आपकी सफलता को देखकर लोग आप पे व्यंग कसेंगे, आपकी झूठी अफवाहें उड़ाएंगे जो आप तक भी पहुंचेगी। साथ ही साथ आपके ही मित्र आपके ही अपने आप की बुराई करेंगे, वो भी आप तक पहुंचेगी मई में, लेकिन आपको इग्नोर करना है, उलझना नहीं, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। उलझना नहीं है आपको, याद रखिएगा, आपको आगे चलना है। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन की स्थिति में सूर्य, बुध, गुरु, राहु ये चारों ग्रह बैठे हैं, तो पांच बड़ी घटनाएं होने वाली है मई के महीने में। पहला चीज, माता पिता से आपको कोई धन लाभ, कोई गिफ्ट मिल सकता है, पहली चीज हो गई। दूसरा, एक्स्ट्रा इनकम के मौका आपको मिलेगा, काम के अलावा आपको एक्स्ट्रा इनकम भी मिल जाएगी मई के महीने में। साथ ही साथ अचानक बड़ी डील भी आपकी बन सकती है। अचानक कोई व्यक्ति आएगा, बड़ी डील करके चला जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि बड़ी डील हो गई और अच्छा धन लाभ होगा। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो सरकारी रुका हुआ फंड भी आपको मई में मिल सकता है आपको, लेकिन उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, सरकारी दफ्तर में एक आध बार जाना पड़ेगा, आपका काम बन सकता है। साथ ही साथ जहां आप काम कर रहे हैं वहां भी आपके धन में वृद्धि के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ जो भी मीन राशि वाले हैं उनको अचानक सोना चांदी या कोई वस्तु सड़क पे पड़ी हुई या कहीं पर पड़ी हुई मिल सकती है, यानी अचानक धन लाभ भी आपको या वस्तु लाभ भी आपको मिल सकता है। तो कुल मिला के ये पांच छह घटनाएं हो सकती है मई के महीने में। आप परिवार भाव के बारे में बात करें तो एक तारीख से लेकर इकतीस तक देखा जाए तो मंगल परिवार भाव में नीच के बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं घर के अंदर बिजली से आप बड़े परेशान रहेंगे। बिजली पे खर्चे पे खर्चा ही रहेगा मई के महीने में। कभी आपका टीवी खराब हो जाएगा, कभी आपका इन्वर्टर खराब हो जाएगा, कभी आपकी तारें फूक जाएंगी। तो कुल मिला के बिजली संबंधी काम से मई में आप बहुत ज़्यादा परेशान रहेंगे, याद रखिएगा।
अब बात करते हैं मीन राशि के संतान भाव की। तो संतान भाव में देखा जाए एक तारीख से लेकर 31 मई तक अगर देखा जाए तो छोटी बड़ी संतान दोनों के लिए ही मई का महीना शुभकारी अच्छा रहेगा। पहले हम छोटी संतान की बात करें तो छोटी संतान का एक्टिव एक्टिविटी में इन्वॉल्वमेंट रहेगा, या तो वो डांस क्लास ज्वाइन करेंगे या किसी ना किसी जूडो, कराटे, स्विमिंग, किसी ना किसी या क्रिकेट खेल, उसमें एक्टिविटी में एडमिशन कराने वाली। और ख़ुद से आपको छोटी संतान एक से सत्रह साल की संतान बोलेगी कि मुझे एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना है, तो ये अच्छी बात है। और बड़ी संतान के बारे में बात करें तो मित्रों के साथ में बड़ी मित्रताएं होंगी, घर में कम दिखेगी बड़ी संतान, घूमती हुई नजर आएगी। जब भी फ़ोन करेंगे या आप देखेंगे कि अभी तो यहाँ पर है और एकदम से बाजार या चौराहे पे, तो बड़ी संतान भी बड़ी एक्टिव होती हुई नजर आएगी। मित्रों के साथ में नदी समुद्र की यात्रा के भी प्लान बड़ी संतान के बनेंगे। तो छोटी और बड़ी संतान के लिए मई का महीना बड़ा एक्टिवनेस वाला है। अब बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की, स्टूडेंट की। तो पूरा मई का महीना देखा जाए तो माता पिता से कोई गिफ्ट, आपको महंगा गिफ्ट मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ मित्रों के साथ में पार्टी या हिल स्टेशन में या नदी समुद्र में जाने के योग भी बनते हैं। तो विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मई का महीना उनकी ओर से तो ठीक ही है। साथ ही साथ मैं आप जितने भी मीन राशि वाले उनको बताना चाहता हूं कि पिछले महीने यानी कि 22 अप्रैल को बृहस्पति का बड़ा rashi parivartan हो गया। नौ ग्रहों में सबसे बड़ा जो ग्रह है वो बृहस्पति है। 12 साल बाद उनका rashi parivartan हुआ है। बृहस्पति का rashi parivartan क्यों महत्वपूर्ण है ये मैं चर्चा करूंगा। बृहस्पति करोड़पति बनाते हैं, बृहस्पति विद्या देते हैं, बृहस्पति देखा जाए तो संतान के स्वामी है, शादी के स्वामी है, प्रेम के स्वामी है। तो बृहस्पति से सारे मांगलिक काम होते हैं। यदि आप किसी भी चीज़ से परेशान हैं तो ये जो गोचर है ये आपके लिए के लिए अच्छा हो सकता है। इसके लिए आपको अपनी कुंडली दिखानी पड़ेगी। जनरल प्रिडिक्शन तो हमने बताई दी है, लेकिन आपको अपनी कुंडली, एक्यूरेट कुंडली दिखाएं कि बृहस्पति का ये जो गोचर है ना आपके लिए शुभ है या खराब है। इसके लिए seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है। इस पर नाम, date of birth, time of birth, place of birth भेज कर अपनी कुंडली का आप दिखाएं। टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट मेरे से ले लें और जानें कि ये जो गोचर है आपके लिए शुभ है या अशुभ है। शुभ है तो बहुत अच्छा है और अशुभ है तो तुरंत उपाय करना है। अक्सर क्या होता है कि आप लोग मुझे कॉल करते हैं ना, कुंडली दिखाते हैं, तो आप आधे से ज़्यादा लोग तो पहले ही उनके जीवन में घटनाएं हो चुकी होती है, डिवोर्स हो चुका होता है, है।
धन हानि हो चुकी होती है, नौकरी आप छोड़ चुके होते हैं और मुझसे भगवान वाली उम्मीदें करते हैं। तो अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो पहले आपको कुंडली दिखानी है, घटना होने से पहले अगर आप उपाय करेंगे तो घटना रुक सकती है। तो इसलिए आपको अपनी कुंडली दिखानी है। ये जो बड़ा गोचर हुआ है आपके लिए शुभकारी अशुभकारी, ये आपको मालूम होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं नौकरी के बारे में। नौकरी के बारे में मीन राशि के देखा जाए तो मई के महीने में पांच बड़ी शुभ घटनाएं होने वाली है नौकरी में। पहली घटना क्या होगी कि आपको सरकारी नौकरी का ऑफर मिल सकता है या सरकारी कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकता है, वो आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए, आपको इस बात को सीरियसली लेनी चाहिए। दूसरी घटना, पद धन में वृद्धि, जहां आप काम कर रहे हैं वहां पर हल्की पद धन में वृद्धि तो मई में होने वाली है। तीसरी घटना क्या है कि बॉस से आपकी नज़दीकियां बढ़ सकती है या बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे। चौथी घटना देखा जाए तो नए जॉब के ऑफर भी आपको मिलेंगे और आप चाहे तो उसको ले भी सकते हैं। साथ ही साथ किसी बड़े काम में आपका नाम चयन होगा या अवार्ड में आपका नाम आ सकता है, या ऑफिस से आपको कोई एक्सपेंस, घर के एक्सपेंस की, कन्वेंस के एक्सपेंस की सुविधाएं मिल सकती है। तो पांच बड़ी घटनाएं ऑफिस में मई के महीने में होने वाली है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि के दाम्पत्य जीवन की। उसमें भी सबसे पहले प्रेमी प्रेमिकाओं के बारे में बात करें तो उनके लिए जो मई का महीना है ना, वो इम्तिहान लेगा। तीन बड़ी अशुभ घटनाएं घटने वाली है मई के महीने में। पहला, माता पिता, जो आपका पार्टनर है वो अपने माता पिता के हेल्थ से परेशान रहने वाला है, यानी कि उनके माता पिता के हेल्थ के इशू बढ़ने वाले हैं। दूसरा, उनका काम छूट छूट सकता है परेशानी के कारण, वो काम में फोकस नहीं करेंगे, जिस कारण से काम छूट सकता है मई में, और कोई सामान उनका चोरी या गुम भी हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो प्रेमी प्रेमिका में जो आपके पार्टनर है उनको आपके सपोर्ट की बेहद ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी मई में। अब पति पत्नी के बारे में बात करें तो तीन बड़ी शुभ घटनाएं होने वाली हैं, यानी कि आपके पार्टनर को उनके माता पिता से कोई धन या कोई गिफ्ट प्राप्त हो सकता है। दूसरा, आपके पार्टनर के करियर में पद प्रमोशन के योग नजर आ रहे हैं मई के महीने में। तीसरा, पार्टनर के साथ में और पूरे फैमिली के साथ में कोई पूजा पाठ या किसी तीर्थ में जाने के मई में योग नजर आ रहे हैं। तो पति पत्नी का तो अच्छा है, प्रेमी प्रेमिका के लिए बहुत अच्छा महीना नहीं रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि वाले, उनकी जो अपना दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, शोरूम चलाते हैं, उनका महीना कैसा रहेगा। तो उनका देखा जाए तो मई में चार अच्छी बुरी घटनाएं दिख रही है मुझे कि हो सकती है। पहला, सरकारी भुगतान, सरकारी नोटिस का भुगतान आपको करना पड़ सकता है मई में। दूसरा, ऑफिस के जो कर्मचारी से आपको परेशानी हो सकती है, कर्मचारी नौकरी छोड़ के भाग जाएगा, जिस कारण से आपको परेशानी होगी। तीसरी शुभ घटना है, नया जो कर्मचारी आएगा उसकी इनोवेटिव सोच से आपके काम में वृद्धि होगी। पुराना छोड़ के जाएगा, नया आएगा, वो आपके लिए लाभकारी होगी। उसकी इनोवेटिव सोच, उसकी राय आपके लिए बड़ी लाभकारी होगी। साथ ही साथ चौथी बड़ी घटना हो रही है, पुराने ग्राहकों की, पुराने क्लाइंटों की वापसी होगी। तो कुल मिला के दो खराब घटनाएं और दो अच्छी घटनाएं रहेंगी। कुल मिला के व्यापार की स्थिति नॉर्मल रहेगी। तो इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।